नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं। इस वीडियो में बात करेंगे एक नया स्कॉलरशिप के बारे में जिसका नाम है Reliance Foundation Scholarship. जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा स्कॉलरशिप है। इसमें अंडर ग्रेजुएशन कर रहे स्टूडेंट को लगभग चार लाख रुपया का स्कॉलरशिप है और जो स्टूडेंट पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं उन लोग को लगभग छः लाख रुपया तक का स्कॉलरशिप का अमाउंट है। बहुत ही ज़्यादा हाईली अमाउंट है क्योंकि ये कोई गवर्नमेंट नहीं, प्राइवेट स्कॉलरशिप है, रिलायंस फाउंडेशन के द्वारा दिया जाने वाला स्कॉलरशिप है। तो कौन स्टूडेंट एलिजिबल है, कैसे अप्लाई करना, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, ए टू जेड जानकारी इस वीडियो में हम आप लोगों को बताऊंगा। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। अगर आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं तो जरूर अप्लाई कर देंगे क्योंकि गवर्नमेंट नहीं प्राइवेट स्कॉलरशिप है। तो कोई भी गवर्नमेंट स्कॉलरशिप अगर पहले से आप अप्लाई कर दिए हैं फिर भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और भी स्कॉलरशिप बताए हैं जैसे Keep India Smiling Scholarship, इसको भी चेक कर लेंगे। अगर आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं तो इसको भी अप्लाई करेंगे क्योंकि ये भी प्राइवेट स्कॉलरशिप है। Shiksha ki Udan Scholarship, ये भी प्राइवेट स्कॉलरशिप है। एलिजिबल होते हैं तो जरूर अप्लाई कर देंगे क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई किया जाता है, आपसे कोई भी चार्ज नहीं लगता। और अगर आपका मेरिट बन जाता तो आपको जरूर से जरूर पेमेंट मिल जाता क्योंकि बहुत सारा स्टूडेंट को पेमेंट मिला, पिछले साल भी बहुत स्टूडेंट को पेमेंट मिला जिसका वीडियो भी हम आप लोग को बताए थे। कोई फेक स्कॉलरशिप नहीं है क्योंकि ये प्राइवेट कंपनी के द्वारा दिया जाने वाले स्कॉलरशिप है, मेरिट बेस्ड स्टूडेंट को पेमेंट मिलता। चलिए अभी बात करते हैं Reliance Foundation Scholarship के बारे में। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड ग्रुप में शेयर कीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा नया नया स्कॉलरशिप रिलेटेड अपडेट हमेशा पाने के लिए। और एक बात, अगर आप लोग टेलीग्राम यूज करते हैं तो हम लोग टेलीग्राम के साथ जुड़े रहिए क्योंकि जो भी नया अपडेट आता है सबसे पहले टेलीग्राम पर अपडेट करता हूँ। चलिए अभी बात करते हैं इस स्कॉलरशिप के बारे में। तो देख सकते हैं कोर्स का बात करता हूँ तो यहाँ पर अंडर ग्रेजुएशन का कोर्स, अंडर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन। तो अंडर ग्रेजुएशन में आप अपना सब्जेक्ट को पहले चेक करेंगे कि आप जिस सब्जेक्ट से अंडर ग्रेजुएशन कर रहे हैं, बीटेक कर रहे हैं, एमटेक कर रहे हैं या एमएससी कर रहे हैं, तो आपका सब्जेक्ट है या फिर नहीं है। तो उसको चेक करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं, मैं चेक करके आप लोग को दिखा रहा हूँ कि कौन कौन सा स्ट्रीम है और कौन कौन सा सब्जेक्ट है। तो देख सकते हैं यहाँ पर बी है, बीएससी है, बीटेक है, उसके बाद यहाँ पर एमएससी भी है। और यहाँ पर मान के चलिए कोई भी एक सेलेक्ट करते हैं, आप बीटेक ही ले लिए तो इधर आपका जो है सब्जेक्ट आ जाएगा। देख सकते हैं सेलेक्ट डिग्री प्रोग्राम, कौन सा प्रोग्राम से आप कोर्स कंप्लीट करेंगे। तो देख सकते हैं मतलब कौन सा प्रोग्राम से आप पढ़ाई कर रहे हैं, सभी कुछ आ जाएगा। बहुत सारा लिस्ट में नाम है जो कि इस वेबसाइट में नहीं दिया गया, क्योंकि उतना ज़्यादा लिस्ट आप खुद से चेक कर लेंगे अप्लाई करते टाइम। और जैसे आप सेलेक्ट करेंगे किसी भी कोर्स का तो उसका ड्यूरेशन आएगा कि आपका कितना साल का कोर्स है, वो ड्यूरेशन इधर देंगे, जैसे चार साल है, पाँच साल है, जितना साल रहेगा उसको लेंगे। फिर अपना first name, last name, email ID, mobile number, ये सब फिल करेंगे, कैप्चा फिल करके सबमिट करेंगे। तो आपका ईमेल पे कंफर्मेशन आएगा और ईमेल पे एक यूजर आईडी पासवर्ड आएगा। अगर तुरंत ही नहीं आएगा, चौबीस घंटा अड़तालीस घंटा के बाद यूजर आईडी पासवर्ड आएगा। आने के बाद एप्लीकेशन पोर्टल में आपको एक यूजर आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा। फिर यूजर मेंबर आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन करके आप अपना फॉर्म को फिलअप करेंगे। अभी आगे बात करता हूँ क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, कैसे अप्लाई करना है। तो बता दिए अंडर ग्रेजुएशन चार लाख और पोस्ट ग्रेजुएशन को छः लाख मिलेगा। फोटो जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है वो देखिए, स्टूडेंट का फोटो चाहिए, एड्रेस प्रूफ चाहिए, करंट एक रिज्यूमे मतलब जो बायोडाटा बनाते हैं करिकुलम वाइटा, तो रिज्यूमे आपको एक अपलोड करना पड़ेगा, टेन ट्वेल्व का मार्कशीट लगेगा और भी कुछ सर्टिफिकेट है जो कि मैं आगे बता रहा हूँ। उससे पहले आप लोग एप्लीकेशन का जो इंपॉर्टेंट डेट्स है उसको जानिए। अप्लाई स्टार्ट लगभग 25 दिसंबर से स्टार्ट हो गया स्कॉलरशिप फॉर्म अप्लाई करने का। अप्लाई का लास्ट डेट है 14 फरवरी तक। फिलहाल जब तक वीडियो बना रहे 14 फरवरी लास्ट डेट है, हो सकता है आगे डेट एक्सटेंड करें तो आप लोग वेबसाइट में आके चेक कर लेंगे। तो और एलिजिबिलिटी का बात करता हूं तो देख सकते हैं कुछ सब्जेक्ट यहाँ पर लिखा गया, computer science, mathematics, computing, electrical, electronics engineering और भी सब्जेक्ट है जो आप फॉर्म अप्लाई करेंगे उस टाइम देख लेंगे, ठीक है। एप्लीकेशन फीस का बात करता हूं तो देख सकते हैं there is no registration और एप्लीकेशन फी, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट आपका ये स्कॉलरशिप अप्लाई होगा। तो अधिक जानकारी के लिए वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे मैं इस वेबसाइट का लिंक दे दिया हूँ, स्कॉलरशिप हेल्प डॉट इन वाला, आके आप लोग चेक कर लेंगे। और अगर आप एलिजिबल होंगे तो अप्लाई लिंक भी यहाँ पर आप लोग को मिल जाएगा, डाउनलोड नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा, यहाँ से नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेंगे, सभी कुछ डिटेल्स को आप लोग चेक कर लेंगे कि क्या है नहीं है, उसके बाद ही आप अप्लाई करेंगे। अगर आप एलिजिबल होंगे तो जरूर अप्लाई करेंगे, क्योंकि प्राइवेट स्कॉलरशिप है, मेरिट बेस्ड स्टूडेंट को पेमेंट मिलता है। हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं है कि आप ही को देंगे, मेरिट आपका बन जाएगा तो आपको मिल जाएगा। अच्छा खासा स्कॉलरशिप है तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, जरूर अप्लाई करेंगे। चलिए फ्रेंड, अब मिलते हैं दूसरे वीडियो पे।